स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल में। आज हम आपको इस वीडियो में बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज बताएँगे दोस्तों, जो आपको फिलअप करना चाहिए। तो यहाँ पे हम जो है जिसके बारे में बात करेंगे वो पूरी जो है टेक्निकल वैकेंसी होगी। इसके बाद जो है नेक्स्ट जो वीडियो आएगा दोस्तों, उसमें जो है नॉन टेक की वैकेंसी हम बात करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों पहली जो वैकेंसी है डिपार्टमेंट ऑफ़ स्पेस में जो है, डिपार्टमेंट ऑफ़ स्पेस में जो है आर्यभट्ट स्पेस सेंटर है। तो इसमें जो है वैकेंसियाँ रखी है, फाइनल ईयर के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगली वैकेंसी जो है दोस्तों मेट्रो रेल कॉरपोरेशन लिमिटेड में है, जहाँ पे मुंबई मेट्रो जो नागपुर मेट्रो है उसमें जो है वैकेंसी क्रिएट हुई है। तो इसमें जो है ITI, Diploma, B.tech के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे जो है हर एक कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है। ध्यान रखिएगा दोस्तों इसमें जो इंपॉर्टेंट डेट है इसकी, ये फॉर्म जो है चौदह तारीख से स्टार्ट हो रहा है। इसकी जो लास्ट डेट है आपका इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। यहाँ पे अट्ठारह से लेकर अट्ठाईस साल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों अगर यहाँ पे ब्रांच की बात किया जाए तो यहाँ पे देखोगे अगर आप स्टेशन कंट्रोलर ट्रेन ऑपरेटर के लिए 56 वैकेंसी है, जहाँ पे Diploma in इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक और मैकेनिकल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सेक्शन इंजीनियर के लिए दोस्तों यहाँ पे B B tech in electric, electronic और मैकेनिकल के कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। इसी तरह जूनियर इंजीनियर के लिए नाइनटीन पोस्ट है, जहाँ पे diploma in electrical and electronic और मैकेनिकल और सिविल इंजीनियर कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे टेक्नीशियन में जो है fitter, ITI candidate, air conditioning और एयर रेफ्रिजरेटर। देन दोस्तों यहाँ पे सिविल इलेक्ट्रॉनिक के कैंडिडेट जो है टेक्नीशियन ट्रेड में और इलेक्ट्रिकल ट्रेड में जो है एलिजिबल हैं। देन दोस्तों इस तरह बात किया जाए यहाँ पे जो पे स्केल है आपका जो है मिनिमम जो सैलरी है बीस हज़ार से लेकर एक लाख पच्चीस हज़ार पर मंथ जो है यहाँ पे सैलरी है। कैसे फिलअप करना है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है या फिर लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, आप वहाँ से जाके फॉर्म को ईजिली फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों अगली जो वैकेंसी हमारे पास उसकी बात किया जाए तो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की है दोस्तों। यहाँ पे जो है इसकी जो लास्ट डेट है सत्ताईस दिसंबर है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं अगर उसके बारे में बात किया जाए तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है stenographer grade two, stenographer grade three, upper division clerk और जूनियर परचेज असिस्टेंट के लिए जो है यहाँ पे वैकेंसी है। जूनियर स्टोर कीपर के लिए यहाँ पे सिक्सटी थ्री वैकेंसीज हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखेंगे तो यहाँ पे बारहवीं के पास कैंडिडेट और कोई भी ग्रेजुएट के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अठारह से लेकर सत्ताईस साल जो है यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। यहाँ पे दोस्तों जूनियर परचेज असिस्टेंट के लिए जो है diploma in mechanical, electrical, electronic, computer science के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे अठारह से लेकर सत्ताईस साल जो है एज लिमिट रखी गई है। यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा दोस्तों उसमें जो है आपका लेवल तीन होगा, जैसे level one, level two, level three. Level three दोस्तों यहाँ पे जो है इंटरव्यू है, ऑब्जेक्टिव टेस्ट जो है लेवल वन है, स्टेनोग्राफी स्किल जो भी है स्टेनोग्राफी पोस्ट के लिए यहाँ पे सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है। जो वुमेंस कैंडिडेट हैं, एस एस टी कैंडिडेट, उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है। कैसे फिलअप करना है आपको जो है क्विक टेक डी डॉट कॉम पर जाना है या फिर जो है आप जा सकते हैं नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे, वहाँ से जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो अट्ठाईस नवंबर से स्टार्ट हुआ है और इसकी सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस जो इसकी लास्ट डेट है। अब बात करते हैं दोस्तों अब दोस्तों बात करते हैं इंडियन ऑयल में आई हुई वैकेंसी के बारे में दोस्तों। तो यहाँ पे जो है जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए जो है वैकेंसी है। तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात की जाए कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है Diploma के कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तों क्या क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है। तो यहाँ पे दोस्तों मिनिमम तो पहली बात आपको एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए अगर आप जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट पोस्ट के लिए फिलअप करते हो। यहाँ पे जो है diploma in junior electrical branch में जो है आपका Diploma कंप्लीट होना चाहिए। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपका जो है एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है जिस डिसिप्लिन से आप हो। यहाँ पे फायर सेफ्टी के लिए वैकेंसी आ रखी है। यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है। और यहाँ पे junior quality control and assist के लिए भी वैकेंसी आ रखी है, जहाँ पे बीएससी इन फिजिक्स केमिस्ट्री के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अठारह से लेकर छब्बीस साल जो है एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है। Then दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर की बात की जाए तो यहाँ पे जो है आपका रिटन टेस्ट होगा और रिटन टेस्ट और जो स्किल टेस्ट है उसके बेसिस जो यहाँ पे सिलेक्शन होगा। एक सौ पचास रुपये का एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है यहाँ पे। बाकी कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है। एक बार फिर से इसकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसकी जो लास्ट डेट है दोस्तों आपका 21 दिसंबर 2020 और इसमें जो है एग्जामिनेशन डेट भी है 3 जनवरी 2020 को जो है इसका एग्जामिनेशन डेट रखा गया है और रिजल्ट जो है 8 जनवरी 2021 को जो है पब्लिश करने की बात यहाँ पे हो रही है। अब दोस्तों बात करते हैं अगली वैकेंसी की। तो अगली जो वैकेंसी हमारे पास airport authority of India limited, जहाँ पे जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए जो है वैकेंसियाँ रखी है। यहाँ पे तीन सौ अड़सठ वैकेंसी है जूनियर एग्जीक्यूटिव पोस्ट और मैनेजर पोस्ट के लिए। इसकी दोस्तों लास्ट डेट जो है आपका 14 जनवरी 2021 रखी गई है। तो यहाँ पे अगर आप क्वालिफिकेशन देखोगे दोस्तों तो कौन कौन सी क्वालिफिकेशन के लिए कितनी नंबर ऑफ पोस्ट और क्या सैलरी वगैरह है तो देखेंगे दोस्तों। यहाँ पे जो टेक्निकल वैकेंसी है दो है, junior executive air traffic control की सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, जहाँ पे फ्रेशर्स के कैंडिडेट जो एलिजिबल हैं 264, जहाँ पे बेसिक पे जो दोस्तों चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक है। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए दोस्तों तो देखेंगे यहाँ पे हम डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे थोड़ा सा आपके बारे में यहाँ पे। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो जूनियर एग्जीक्यूटिव टेक्निकल वाली पोस्ट है उसमें B.Tech degree in automobile और मैकेनिकल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बाकी पोस्ट जैसे कि junior executive air traffic control में दोस्तों बीएससी, बीएससी अगर आपने कर रखा है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से तो आप जो है यहाँ पे एलिजिबल है दोस्तों। 27 साल जो है यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। अब दोस्तों बात कर लिया जाए इसके लास्ट डेट तो 14 जनवरी है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। एप्लीकेशन फ़ी दोस्तों यहाँ पे जनरल ओबीसी के लिए थाउजेंड रुपीज़ का फॉर्म है। S C S T women's candidate के लिए एक सौ सत्तर रुपये का यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म रखा गया है। कैसे अप्लाई करना है लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। यहाँ पे जो सिलेक्शन होगा दोस्तों ऑनलाइन टेस्ट होगा और इंटरव्यू के बेसिस पर जो यहाँ पे सिलेक्शन लिया जाएगा।
अब दोस्तों बात करते हैं अगली वैकेंसी की। तो अगली वैकेंसी जो हमारे पास है इंडियन एयरफोर्स यानी कि एफ कैट में वैकेंसी आ रखी है, जिसकी लास्ट डेट दोस्तों 30 दिसंबर रखी गई है। यहाँ पे दोस्तों फ्रेशर्स के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे बी B.tech के कैंडिडेट, बी कॉम के कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे पे स्केल और बाकी चीज़ देखते हैं कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है। तो यहाँ पे F CAT entry air force common admission test है, इसकी जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 283 यहाँ पे वैकेंसीज रखी गई है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे ब्रांच वाइज और कैटेगरी वाइज वैकेंसीज, तो यहाँ पे आपको दिख सकती है, सामने आपको स्क्रीन में देख रहा है कि यहाँ पे कितनी कितने के लिए पोस्ट है। अब बात करते हैं यहाँ पे क्या क्या रिक्वायरमेंट है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पे bachelors degree in any stream, यानी कि बैचलर डिग्री यानी कि आप B A, B S C, B com, B tech कुछ भी कर रखे हैं तो आप जो है यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं फ्लाइंग पोस्ट के लिए। ध्यान रखिएगा, अगर आप यहाँ पे कुछ टेक्निकल वैकेंसी है जहाँ पे आपको ट्वेल्थ में साइंस होना ज़रूरी है और B.tech होना ज़रूरी है, तो यहाँ पे 20 से लेकर 26 साल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, तो आप उन पोस्ट के लिए भी एलिजिबल हैं। और यहाँ पे कुछ ऐसी पोस्ट हैं जहाँ पे नॉन टेक्निकल वैकेंसीज हैं, वहाँ पे वो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो आपको डिसाइड ये करना है कि आप कौन सी पोस्ट के लिए यहाँ पे फिलअप कर रहे हैं। देन दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट जो है 20 लेके 26 साल रखी गई है। और यहाँ पे जो है देखोगे अगर आप सिलेक्शन प्रोसीजर तो यहाँ पे तीन फेज है, phase one, phase two, phase three. Phase one में दोस्तों अगर आप इंजीनियरिंग के लिए टेक्निकल वैकेंसीज फिलअप कर रहे हैं तो आपको जो है इंजीनियरिंग नॉलेज टेस्ट लिया जाएगा फेज़ वन में। फेज़ टू में दोस्तों एयरफोर्स बोर्ड द्वारा जो है इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। और फेज़ थ्री जो है यहाँ पे फिजिकल फिटनेस आपकी देखी जाएगी। एप्लीकेशन फ़ी दोस्तों दो सौ पचास रुपये का यहाँ पे रखा गया है। बाकी जो कैंडिडेट हैं एनसीसी वाले उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे या फिर फ़ी नहीं रखा गया है। यहाँ पे एक बार फिर से मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे ये फॉर्म जो है आपका एक दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है, तीस दिसंबर जो इसकी लास्ट डेट रखी गई है। दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएँ। आपको हमारे चैनल में और भी बहुत सारी वैकेंसीज मिल जाएंगी जहाँ पे हमने बहुत सारे फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए फिलअप किया हुआ है, बहुत सारी वैकेंसीज बताई हुई है, तो आप जो है उन सारी वैकेंसीज को देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.